Hello students, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ, आप घर पर स्वस्त होंगे, अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे बच्चों मैं आपको संदी का टोपिक करवा रही थी, अब हमारी दो संदी हो चुकी थी कोंसी? सबसे पहली थी हमारी दीर्ग संदी, उसके बाद थी हमारी यन संदी अब हम तीसरा पार्ट करेंगे गुण संदी, कोंसा है हमारा तीसरा पार्ट? गुण संदी परिभाशा देखिए बच्चों इसकी अर्थ समझे बच्चों, ए आ इनके पश्चार यदी इउरी वर्ण आगच्छती मतलब आता है तो उनका ए, ओ, अर और अल हो जाता है सामाने प्रक्रिया देखिए बच्चों इसकी ए, आ, प्लस से पहले मैंने क्या पताया था परिभाशा में कि ए, ए हो या आ हो दोनों में से कोई भी हो सकता है बच्चों और प्लस के बाद आपका या तो छोटी इ हो या बड़ी इ हो तो उन दोनों का जब हम मेल करेंगे तो हमारा नया वर्ण बनेगा बच्चों इसी तरह यदि पलस से पहले ए, आ मेंसे कोई भी वर्ण है और पलस के बाद या तो छोटा उ है या बड़ा उ है तो चेंज होकर बच्चों हमारा ओ बनता है अगला देखिए ए आ प्लस री अगर प्लस से पहले ए या आ में से है और प्लस के बाद अगर आपका री रिशी है तो बच्चों हमारा अर बनता है और अगला है ए आ प्लस से पहले ए या आ हो और प्लस के बाद अगर आपका बच्चों री हो तो उसका चेंज होकर बनता है यह आपके गुण संदी के प्रक्रियाएं हैं कि किस तरह से आप change करेंगे अब इनके उधारन से समझेज़े बच्चो पहला है आपका देव प्लस ईश है अब देखिए बच्चो हमारा प्लस से पहले क्या आया इनमें हमने यही बताया था के change होकर आपका बनता है बच्चों A और जब मैंने दीर संदी करवाई और आपको यन संदी करवाई तो बताया था कि जो नया वर्ण हमारा बनता है वो पहले पद के ऊपर मात्रा के रूप में चला जाता है तो यहां पर देव जो शब्द है उसके ऊपर यह जो A है वो मात्र हुआ भाग है वो हम यहां लिखेंगे तो हमारे पास यह बचा था देवे शह है तो इस तरह से बन गया बच्चों हमारा देवे प्लस E शह है अगला देखिए देवे प्लस इंद्र है यह बनेगा बच्चों हमारा देवे इंद्र है अब यह बनेगा कैसे यहां से हमने बच्चो ए, तो ये ए कहां जाएगा इसके उपर मातरा के रूप में, ए, और बाद में हमने बताया कि इस ए को छोड़ कर बाकी भाग जो बारा बचता है, बाकी के स्वर जो है, स्वरी जो वर्ण है, वो यहां हम लिख देते हैं, इस तरह से बनता है बच्चो देवेंद्रे अगला देखिए एक प्लस O ने है यहां क्या दिखाई दे रहा है आपको A और यहां क्या है बच्चो O जब इन दोनों को मिलाते हैं तो हमारा बनता है बच्चो O, यह देखो मैंने नियम लिखवाया यहां पर O ठीक है, अब यह जो O है वो कहां जाएगा इस वाले पद, जो हमारा प्लस से पहले वाला पद है उसमें मात्रा लगेगी O की एक के साथ हम O की मात्रा लगाएंगे और यहां इधर से हमने O को छोड़ कर बाकी का पोर्शन U का यू लिख देना है इस तरह से बनता है एक प्लस O ने है एक O ने है समझा गया बच्चों इसे अगला उधारन देखिए पर प्लस उपकार है क्या? पर प्लस उपकार है यहां पर क्या है आपका? A और यहां है O मिलकर बन गया बच्चों O ठीक है? अब यह O कहा जाएगा? रह के उपर मातरा के रूप में परो और यहां O को छोड़ कर बाकी का पोर्शन हमें इसके पीछे लिखना होता है बहुत इजी टोपिक है अगर थोड़ा सा भी द्यान से समझेंगे तो आपको कोई परिशानी नहीं होगी इसे आगे देखिए बच्चों महा प्लस उर्मि यहां क्या है आपके पास? आ और यहां क्या है? उ जब आ और उ को मिलाते हैं तो हमारा O ही बनता है और यह O कहा जाएगा? इसके साथ देखिए जा रहा है महो और O को छोड़कर बाकी जो बच गया हमने इसके पीछे लिख दिया इस तरह से बच्चों हमारा बन गया महोर मी अगला देखिए तव प्लस लरी का रहे है अब यहां क्या है बच्चों हमारा? आ और यहां क्या है? लरी आ के बाद जब लरी आता है तो उसका बनता है बच्चों अल यह यहां रूल देखिए आ आ अगे हो और लरी हो पिछे तो बन जाता है हमारा अल अब इसको जोड़ेंगे कैसे? वो देखिए तावे प्लस लरी का रहे है अब यह जो आ है और लरी मिलकर हमारा अल बन गया तो यह जो आ है वो इस वै के अंदर मिलेगा तो यह पूरा वै हो जाएगा और यह जो लै है यह आदा है तो यह आदा अल है आदा का आदा रहेगा यहां पर और इसके बाद यह पीछे का जो लरी को छोड़कर बाकी portion हमारा बच गया इसके पीछे लिखेंगे इस तरह से बच्चो हमारा बनता है तुलकार है अगला देखें देव प्लस रिशी ही देव रिशी यह कैसे बनता है यहां है बच्चो हमारा ए क्या है और यहां है बच्चो हमारा री और इन दोनों को मिला कर बच्चो बनता ह है हमारा ए रहर क्या है बच्चो अब यह जो ए है यह तो यहां पर वे के साथ मिलकर पूरा वे रहेगा तो यू का यू और रह कैसा है देखो बच्चो हमारा आधा आधा रह हमारी जो कुछ संदी है वो पप्रीट हो गई है अब मैं आपको दरवारा रही है उन्दी संदी की परिवाशन है के ए आ इसन्यों पस्टार्श के आई ओ वह वे ती वाइदे आज़े शाथी एक करमशन है आई अग्जवा अग्दी अर्शत बच्चो कि यदि ए आ के बार घ इसका है आई में से कोई हो या आपके आपके पास आ हू जों पने से कोई वी बढ़ हग मं रहा है तो आपका चेंज उपर में चों अउle बनता है यह होता है आपकाा क्ांसे इसका पहले आ हो या अ आ हो और बलस के बाहता है या आ है इसको दोनों से कोई-बी यह बढ़ हो तो चेंग हो अब बना है यह है इसका रोड अब इसमें देखें पिछो इसका उदारा देखिए पहला दार रिश्वाओं का A प्लस A कम तो यहां पर पच्छबें को हमारा क्या है प्लस के पहले A ठीक है और प्लस के बात क्या नहीं पहले रहा है आपको A A और A मेंदर क्या बता है A और अमने बताया था जिस स्कूर करिवाण होता है A प्लस A हमारा बनेगा को आई पर यह कहां जाता है मैंने बताया था जो आपका प्रूर में पदर है इसके उपर यह मांत्रा पेलिग में जाए ठीक है एक कई और यह तो लास्ट में आपका बचा पोर्शन है वो इसके पीछे लिखा देगा इस तरह से आपका बनेगा जो एक कई तौँ अगला इसमाप देखे दे प्रस एश्वर यहां यहां क्या आपका यह रहा है और यहां क्या है अमारे पास आई चेंज ओकर क्या बनेग जाओ और यह टाइज आ जाएगा इसके उपर मात्रा के रूप अब यहां पर हमें इस टाइब को सोड़ देना है और बाकी क्यों बचा हमारा वो इसके पीछे लिखना है देवरेश कर यहां ओके अगला की ठीक्तियों गंगा प्लस प्रोग है तो यहां क्यों साब रड़े आपके पास मैं से करें आप गंगा में क्या मिला हुआ है और यहां है पुच्छों आपका ओ तो जहीं हो का दूल के बोड़ी क्या बताया है मैंने आउप इन दोनों को जो लखी लाएंगे तो बनेगा बिच्छों हमारा ओ और यह ओ जाएगा ना गंगा पार मात्रा के रूप में ठीक है इस प्रेस और यह आपका है गंगोग अगला देखे महा प्लस आउप शेखी यहां क्या है आप और यहां है बच्छों आपका ओ दोनों को मिलाएंगे तो हमारा क्या बनेगा ओ यह मैंने यादा बताया है यहां के बाद को याओं के सचाए कोई भी आए हमारा आउँ ही रहता है और यह आउँ जाएगा है के साथ यहां ठीक है और बीचे से यह हमेश है और धुली को लेकर यहां इतना है महोग शेखी यहां पर आपके प्रीटी संदी जो है अब हमारा जस्वर संदी का लास्ट टोपिक है वह बरवागा यहां आपको आयादी संदी यह संदी के लिए पांच बेर बताया थे पहले हमने की दीर संदी उसके बाद जर्ण संदी तेस्रे नमबर पर तरही है अब हमने को संदी प्रीटी अब इलागे आपकी आयादी संदी की प्रिवाशने लिए ए आई ओ अओ बेदी वर्णस दश्चार को अपीस वर्ण है आवच्छभी चेर्ट स्थाने रख शह आयाओ आवच्छ वाहादे शह बंदी आथ शंदो ए आई ओ इन बारों के बार मनलब प्रस से पहले इन चारों में से कोई वीवर्ण हो सकता है उसके बार कोई अन्य स्वाव वाणा आज़ता है लगने से बिच्छो कोई वीवी हो ए अई ओ उर इसके बार कोई बुच्छा स्वाव वर्ण हो तो कैसे चेंज़ रोएगा यदि आगे आपके मस्दी है तो बनेगा आखा आई अगर आगे आपके जश्चे अई है तो यदि आउ है तो आप इस तरह से आपे चेंज होते हैं तो इसके उदारन से समझो आप सबसे पहला उदारन है आपका गई प्रस अगें, इसका मनता है रचो गाई है, अब बैलेंगा कैसे को देखो, यहां कर आपके पस क्या है रचो आई, और यहां है एक, तो हमने बताया कि जब ए और रखी आते हैं तो यह बनता है आख अपना चेंज उपने बेंगा एख इस जयाटने साब इस आती मातना लगेगे और यह जो यह दिखाएके रहा हुँ हवालत वालत वालत यह अजब है यह आता आता है इस आतर है में जब यह बाता है हम बिलाएं के तो यह पूरा यह बनेगा और बात की शुक्तने है वो इसके पीछे जाएगा इस तरह से गई प्लस तक है आपका साइमें बन जाता है अगे आप ताहर देखिये ने प्लस आनम ने में जामना हो एक जो ए और यहां आनम में है ए ए और ए बिल्दा देख्चों आपका आयो बनता है पिर ए जो रहा है वो पाण आएगा ने ने आदा था तो विसके सिजब हमने ए को बात निकाला तो ने आदा रहिए इस आधे ने जब एम लाइन में तो पूरा होनेगा अर इस आधे यह है कि अंदर ने बात रहा है यह लगिन है तो यह पूरा है बसता है और ने आधे इसके पीछे है तो इस तरह से चेंच होकर बदनेगा ने प्लस आनम नए नम अगरा देख्जिए एक जांपव प्लस पस रहे है क्या रच्चो अउट, प्रेख अउट की वादना है, तो हमारे पास यहां आदया अउट, और अच्छे में पेच रहे हैं, तो यह फिलातर रहता है तो आपका आव, बैख आपका, हरन पार है तो देखिये पै, अउट हट चुका है अउट ने आपका रहे हैं, तो यहांसे आ पार मढ़ चुका, हमारे पासके वाद आधा पैम बचेशले रहता, आधा पैम पेच लिए आउडा होना के तो फूरा पां, अब बैए इसा है कि में अदल, इस आधा मैमिह चिछ अध्यवाद आडा आप पई में का है बचो ओ जे तो यहां से देखना पेम एक कुल सब्सक्र आपके बरास ओ तो यहां से का ओ लेखो कया नेकिए यहां से अने ओ और यहां से जाजिया, जब इन दोनों को विद्धा अने तो बच्छो बंसा है नहां अब यह मैं जर्मुल्स यहां लिखाए है तो यह आपकर यहां आपकर करने है ठीक है? 4-plus लेखें आवब अगरतास है तो वही बादा साथ है कि यहां पहले बच्चों क्या मिला है? यह वाला है पहले से पहले से तीक है? इस बैटे अंदर यह वाला है मिला है पूरा गया और इच्छी यह दिन में और में लिखा है यह एज इस ज्यानिके तो क्या बंगे है हमारा लेके परवजब पो प्लस अना दर्जार जो हमारा का बंगा तो बच्चों यहां पर हमारा संदी का टोपी संप्लीट हो गया है आशा करती हूँ आपको समझा गया आपका यह दिन नहीं समझाया आपको से गुछ सकते हैं सभी बच्चे इस संदी के टोपी को अपनी नोट्रूप में लिखेंगे और याद करेंगे Thank you